बहुत बहुत स्वागत है आप हमारे चैनल निचुरल टिप्स हिंदी में छोटा सा बेर लेकिन गुडो का खजाना है बेर बेर में पोटेशियम, आइरन, प्रोटीन, एंटी आक्सिडेंट, फास्पोरस और कैल्शियम भरपूर पाया जाता है हमारे स्वास्त के लिए फाइदे से भरपूर है बेर में बहुत सारे फाइदे पाई जाते हैं आखें कमजोर है तो बेर को खाना शुरू कर दीजिए आखों की कमजोरी दूर हो जाएगी बलट स्टर्कूलेशन को सुधारना है, हार्ट को स्वास्त रखना है, कबज़ की प्रोब्लम को दूर करना है तो बेर को भी अपने डाइट में शामिल कर लीजिए पाचन सम्मंदी परिशानी भी दूर हो जाती है, इमिनिटी को बुष्ट करने में बेर का अहम रोल है कंट्रोल में भी रखता है, बेर आप चाहे सुखा बेर खाए या ताजा बेर का सेवन करें, फाइदा तो मिले गई, बीपी की समस्या को दूर करने के लिए और भी कई बीमारियों से बचा जा सकता है, बेर फिरी रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से हमारे शरीर को पचा कंजोर नर्वस सिष्टम को सुधारता है, तनाव में मददकार है, बेर की तासीर ठंडी है, पित को नश्ट करती है, बेर में फासपूरस होने से दिमागी कंजोरी दूर होती है, राजस्थान में बेर खास करके अजुमेर सीकर, जोधपूर, उदैपूर, चितोरगर में उगाया जाता है, एनेमिया के रोगी बेर का सेवन जरूर करें, खोन की कमी दूर होगी, नेंद ना आने की प्रोब्लम है, तो बेर को खाना शुरू कर दीजिए, फाइदा मिलेगा, बेर खाने से नेंद की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा, थोटा सा फल खाने में पूरस गुड़ होते हैं, जो चहरे से फाइन लाइन पिगमेंटेशन दूर करता है, साथ में तुचा चमकतार बनाता है, बेर को आप किसी भी टाइम खा सकते हैं, सुबा, दोबार या शाम में तीन या चार बेर का ही सेवन कर सकते हैं, सुगर के मरीज ज्यादा बेर को न जा सकता है, सीमित मात्रा में बेर गुड़कारी फल है, दिमाग को शांत करना है, दिमाग को शांत करता है, नींद में सुधार करके मस्तिस्क संबंधी बिकार पर बेर का असर अच्छा पड़ता है, आगे भी आपको और भी ज्यान वर्धक जानकारी मिले, इसके लिए हमा तरहेगा, thanks for watching.